हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम अगस्त मंथ के 2023 के जो है टॉप 100 करंट अफेयर के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जो आपके सभी एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, चाहे आप स्टेट लेवल के एग्जाम दे रहे हो, चाहे एसएससी, चाहे बैंकिंग, तो सभी एग्जामों के लिए ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि हमने जो टॉप 100 कोई क्वेश्चन पूरे मंथ के लिए ढूंढे हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो आपके सभी एग्जामों में आपकी हेल्प करेंगे। तो चलिए आज का ये सेशन हम शुरू करते हैं। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, भारतीय मूल के कौन से व्यक्ति टेस्ला के नए सीएफओ बने हैं? जो टेस्ला के नए सीएफओ बने हैं या चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, वो बने हैं वैभव तनेजा। और किस राज्य सरकार ने गृह लक्ष्मी योजना की शुरुआत की है? तो गृह लक्ष्मी जो योजना है ये तेलंगाना सरकार द्वारा लॉन्च की गई है। तीसरा क्वेश्चन है, किस राज्य में जीवाश्म में पौधा को खाने वाले डायनासोर की, यानी कि किस राज्य में में एक जीवाश्म प्राप्त हुआ है जिसमें पौधों को खाने वाले डायनासोर की कलाकृति की प्रजाति मिली है? तो वो मिली है जै, जैसलमेर राजस्थान में। फोर्थ क्वेश्चन है, किस राज्य की विधानसभा में राज्य का नाम बदलने के लिए विधेयक पारित हुआ है? तो वो है केरल। केरल का नाम अब केरलम रखने का प्रस्ताव पारित किया गया है। फिफ्थ क्वेश्चन है, हाल ही में बेहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए दक्षिण एशिया में टॉप पर कौन रहा है? तो दक्षिण एशिया में बेहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए भूटान टॉप पर रहा है। सिक्स्थ क्वेश्चन है, किस देश ने होमोसेक्सुअलिटी शब्द के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी है? तो इराक जो है उसने होमोसेक्सुअलिटी जो शब्द है इस पर रोक लगा दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में हाथियों की संख्या में रिकॉर्ड वृद्धि दर्ज की गई है? तो कर्नाटक जो राज्य है उसमें हाथियों की संख्या में रिकॉर्ड वृद्धि दर्ज की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने क्लासेज में मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो वो है नई दिल्ली जो है, उन्होंने क्लासेज में फ़ोन पर प्रतिबंध लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की राजधानी दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी बनी है? तो वो बनी है इंडोनेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला इको फ्रेंडली डेबिट कार्ड किस स्मॉल बैंक द्वारा लॉन्च किया गया? भारत का पहला इको फ्रेंडली डेबिट कार्ड है, इसे एयरटेल पेमेंट बैंक द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा कैंसर के मामले कहाँ सामने आए हैं? तो सबसे ज़्यादा जो कैंसर के मामले हैं वो उत्तर प्रदेश में सामने आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री सौर मिशन मिशन शुरू करने की घोषणा की है? तो मेघालय सरकार द्वारा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। तो मेघालय सरकार द्वारा मुख्यमंत्री सौर योजना शुरू की जा रही है। तेरहवा क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है 12 अगस्त को, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। और जो नेशनल युवा दिवस है उसे 12 जनवरी को मनाया जाता है। चौदहवा क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने एक जिला एक उत्पाद योजना शुरू की है? तो वो गुजरात है सेकंड नंबर का, लेकिन फर्स्ट जो ये योजना शुरू की थी ये उत्तर प्रदेश ने शुरू की थी, one district one product. Next question है, किस देश को ट्रैकोमा, किस देश को ट्रैकोमा को ख़त्म करने के लिए डब्ल्यू एच ओ द्वारा मान्यता प्रदान की गई? यानी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने किस देश में ट्रैकोमा, ट्रैकोमा जो एक आइस का रोग होता है उसको ख़त्म कर दिया गया है? तो इराक में ये रोग अब ख़त्म हो गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शोधकर्ताओं ने हिमालयी गिद्ध का कैप्टिव प्रजनन कहाँ दर्ज किया है? यानी कि गिद्ध का जो कैप्टिव ये प्रजनन शोधकर्ताओं ने पाया है तो गुवाहाटी असम में ये हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक 2023 पारित किया? तो वेस्ट बंगाल ने ये संशोधन पारित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा भारत का पहला कृषि डाटा एक्सचेंज और कृषि डाटा सेंटर खोलने की घोषणा की गई है? तो ये तेलंगाना हैदराबाद में ये पहला कृषि डाटा एक्सचेंज सेंटर खुल रहा है। किस राज्य की कमार जनजाति को आवास अधिकार मिल गया है? यानी कि छत्तीसगढ़ की जो कमार जनजाति है उनको आवासीय अधिकार मिल गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पहले खुले तौर पर समलैंगिक राष्ट्रपति चुने गए हैं? यानी कि लातविया के पहले समलैंगिक ट्रांसजेंडर जो राष्ट्रपति हैं चुने गए हैं, उनका नाम है एडगर रिंकिज्विक। और 22 है, हाल ही में हुई मणिपुर हिंसा हिंसा के के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन हुआ है? तो अजय जो लांबा है उनकी अध्यक्षता में मणिपुर कमेटी के लिए एक समिति का निर्माण हुआ है। स्वयं की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो स्वयं की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला राज्य बना है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेंच ओपन 2023 पुरुष एकल खिताब जीता है नोवाक जोकोविच सर्बिया और महिला वर्ग में ईगा स्वेतेक ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की पहली पॉड टैक्सी परियोजना कहाँ शुरू की गई है? ये पॉड टैक्सी योजना है, इसे नोएडा उत्तर प्रदेश में लागू किया गया है। हाल ही में कौन सा देश चौथी बार दुनिया का सबसे अच्छा रहने योग्य शहर बना है? वो बना है वियना ऑस्ट्रिया। सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो द्वारा लॉन्च किए जाने वाले मिशन का नाम होगा Aditya L one L one. Bharat में पहली बार नाइट स्ट्रीट रेसिंग सर्किट कहाँ लॉन्च किया किया गया है? तो मध्य प्रदेश में ये नाइट स्ट्रीट लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अबुआ आवास योजना शुरू की है? तो झारखंड के मुख्यमंत्री ने ये अबुआ आवास योजना शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र किस राज्य में खुलेगा? भारत का जो पहला ड्रोन प्रशिक्षण केंद्र है इसे तमिलनाडु में खोला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे हार्वर्ड विश्वविद्यालय का जॉर्ज लेडली पुरस्कार दिया गया है? यानी कि जॉर्ज जो लेडली पुरस्कार है ये हार्वर्ड विश्वविद्यालय द्वारा दिया जाता है, इसे राज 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 चेट्टी को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मैटी केले को जीआई टैग मिला है? यानी जो मैटी केला है ये कन्याकुमारी का जो केला है इसे जीआई टैग मिला है। भारत के पहले थ्री डी प्रिंटेड डाकघर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? भारत का जो फर्स्ट थ्री डी प्रिंटेड डाकघर है इसको बेंगलुरु में स्टार्ट किया गया है। ये लगभग तीस दिनों के अंदर अंदर बन के तैयार हो गया था। किस राज्य सरकार ने भगवान बिरसा मुंडा सड़क योजना के कार्यान्वयन की घोषणा की है? तो भगवान बिरसा मुंडा जो सड़क योजना है इसको महाराष्ट्र सरकार द्वारा बनाया जा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिलायंस जियो ने किस देश के लिए हाई स्पीड फाइबर केबल से जोड़ने का कार्य पूरा कर लिया है? तो रिलायंस जियो ने मालदीव के लिए हाई हाई जो स्पीड फाइबर केबल से जोड़ने का कार्य पूरा कर लिया है। किस राज्य के टेलीविज़न प्रोग्राम लीसा नामक देश के पहले एआई न्यूज़ प्रेजेंटर को लॉन्च किया? यानी कि लीसा जो है एक artificial intelligence intelligence news reporter है, इसको उड़ीसा में लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया के पहले मानव रोबोट प्रेस कॉन्फ्रेंस 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? यानी कि दुनिया का ये पहला मानव रोबोट प्रेस कॉन्फ्रेंस था जिसको जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुआ है। कौन सा आईटीआई संस्थान यूएई में अपना अंतर्राष्ट्रीय कैंपस खोलेगा? यानी कि यूएई में अपना अंतर्राष्ट्रीय कैंपस खोलेगा आईआईटी दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीन हाइड्रोजन नीति शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बना है। ग्रीन हाइड्रोजन जो एक नीति है उसको शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बना है महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के अथूर पान के पत्तों को जीआई टैग मिला है? यानी कि अथूर जो पान के पत्ते हैं ये जीआई टैग मिला है हाल ही में, ये हैं तमिलनाडु के पत्ते। फोर्टी वन है, किस राज्य सरकार द्वारा न्यूनतम आय की गारंटी के लिए विधेयक पारित हुआ है? तो राजस्थान जो सरकार है उसने न्यूनतम आय के लिए की गारंटी के लिए एक विधेयक पारित किया है। और किस राज्य के सीएम के द्वारा सशक्त महिला ऋण योजना शुरू की गई है? तो हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा ये सशक्त महिला ऋण योजना लॉन्च की गई है, इसमें महिलाओं को स्टार्टअप के लिए लोन दिया जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो रूस ने जो है लिंग परिवर्तन और जो ट्रांसजेंडर जो विवाह होते हैं उस पर प्रतिबंध लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई ने बैंकों में जमा अनक्लेम्ड डिपॉजिट का पता लगाने के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया है। यानी कि अनक्लेम्ड जितना भी मनी बैंक में डिपॉजिट रहता है जिसका कोई नॉमिनी नहीं होता है, तो उसको पता लगाने के लिए आरबीआई के द्वारा उद्गम पोर्टल लॉन्च किया गया है। तो आरबीआई के जो वर्तमान में गवर्नर है वो है शक्तिकांत दास और ये पच्चीसवें गवर्नर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने यूनिवर्सल पेंशन योजना शुरू की है? तो बांग्लादेश के प्रधानमंत्री ने यूनिवर्सल पेंशन योजना शुरू की है। दुनिया का पहला थ्री डी रॉकेट कहाँ से लॉन्च किया जाएगा? तो दुनिया का पहला ये थ्री डी रॉकेट है, इसको श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिसल रेटिंग एजेंसी ने भारत की जीडीपी ग्रोथ 2023-24 में कितने रहने का अनुमान लगाया है? तो ये लगभग 6% अनुमान लगाया है। विश्व मच्छर दिवस कब मनाया गया? यानी कि विश्व मच्छर जो दिवस है इसे 20 अगस्त को मनाया गया। 49 क्वेश्चन है, कुछ अधूरे शब्द पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसे आशुतोष अग्निहोत्री के द्वारा लिखे गए हैं कुछ अधूरे शब्द। प्रधानमंत्री मोदी द्वारा कहाँ संत रविदास मंदिर की नींव रखी गई? तो ये संत रविदास मंदिर की नींव प्रधानमंत्री मोदी द्वारा मध्य प्रदेश में रखी गई।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो और हमारा कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हो और इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स शहरीकरण फॉर्म की मीटिंग किस देश में आयोजित हुई? तो ये ब्रिक्स शहरीकरण की जो मीटिंग हुई है ये दक्षिण अफ्रीका में हुई है। जो ब्रिक्स बना था ये 2006 में बना था। इसमें लगभग आपके पाँच कंट्रियाँ हैं जिसमें Brazil, Russia, China, South Africa और इंडिया आते हैं। 52 है, एज द व्हील टर्नर पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है हमारे पूर्व उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा। युद्धपोत जो आईएनएस कृपाण को किस देश को सौंपा गया है? युद्धपोत जो I S I N S Kirpan है इसे वियतनाम को सौंपा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का पॉइंट पी पी एस लाइट पुरस्कार जीता है? तो मोक्ष रॉय है, इन्होंने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का point P P S light award जीता है जो कि पर्यावरण को बचाने के लिए। हाल ही में कहाँ का tulip garden world book of record में शामिल हुआ है? तो श्रीनगर में जो इंदिरा गांधी ट्यूलिप गार्डन है इसको वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल किया गया है। 56 है, जॉन वॉर्नॉक का हाल ही में निधन हुआ है, वे कौन थे? यानी कि जॉन जो वॉर्नॉक थे ये अडोब के सह संस्थापक थे, अडोब रीडर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश भारत के जन औषधि मॉडल का अनुकरण करना चाहता है? तो इंडोनेशिया जो है भारत के जन औषधि केंद्र का अनुकरण करना चाहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश को अपना पहला कच्चे तेल का भुगतान स्थानीय मुद्रा में दिया है? यानी कि भारत ने अपने कच्चे तेल का जो भुगतान है वो अपनी लोकल करेंसी में दिया है, वो इस यूएई को ये दिया है। महिला फीफा विश्व कप 2023 किसने जीता है? तो ये महिला विश्व कप 2023 जीता है स्पेन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने हाल ही में किस नाम से इनवॉइस प्रोत्साहन स्कीम शुरू की है? यानी कि मेरा बिल मेरा अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर के थ्रो के साथ पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई किया है? वो किया है 88.77 मीटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्सटी नाइनवें राष्ट्रीय जो फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड किस फिल्म को मिला है? तो मिला है रॉकेटरी को, रॉकेटरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के नागरिक उड्डयन क्षेत्र में व्यावसायिक अवसर तलाशने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो वह हैवस एरोटेक इंडिया लिमिटेड। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू किस की स्मृति में एक डाक टिकट जारी किया है? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दादी प्रकाश मणि के उस के स्मृति पर एक डाक टिकट जारी किया है। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के 10 लाख से अधिक आबादी कैटेगरी में पहला स्थान किस शहर को प्राप्त हुआ है? तो ये है इंदौर, मध्य प्रदेश को ये प्राप्त हुआ है। सिक्सटी सिक्स है। सिक्सटी नाइनवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसने जीता है? तो ये आलिया भट्ट ने जीता है गंगूबाई काठियावाड़ा के लिए, और कृति सेनन ने मिमी के लिए ये जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शतरंज विश्व कप 2023 का टाइटल किस खिलाड़ी ने जीता है? तो मैगन कार्लसन ने जीता है, और जो आर प्रगनंद हमारे भारत के रहे हैं उन्हें रजत पदक दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रोफेसर कल्यूपुड़ी राधा कृष्ण राव का निधन हो गया है। वे किस क्षेत्र से जुड़े थे? वो जुड़े थे सांख्यिकी यानी स्टैटिस्टिक्स के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स ने हाल ही में कितने नए देशों को ग्रुप में शामिल करने के लिए आमंत्रित किया है? यानी कि ब्रिक्स ने छः नए देशों को ब्रिक्स में जोड़ने का फैसला किया है, जो नेक्स्ट 2024 से जुड़ जाएँगे, जिसमें आपके सऊदी अरब, अर्जेंटीना, इजिप्ट, ईरान और इथोपिया है। ये छः देश जुड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने हाल ही में किस देश के रेसलिंग एसोसिएशन को निलंबित कर दिया है? तो वह भारत। इसरो द्वारा लॉन्च किए गए चंद्रयान थ्री मिशन के प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन थे? तो थे एस उन्नी कृष्णन नायर, यानी कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, एस उन्नी कृष्णन नायर। कौन सा देश चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर पहुँचने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो वह भारत पहला देश बन गया है जो दक्षिण ध्रुव पर पहुँचा है। इससे पहले जो सिंपल मून पर चार देश पहुँच गए हैं, जैसे कि आपके पास यूएसए है, चीन है और रशिया है और चौथा भारत है। आईएनएस विश्व चैंपियनशिप 2023 भारत के किस शूटर ने गोल्ड मेडल जीता है? तो वो जीता है अमनप्रीत सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा मंत्रालय ने कितने करोड़ रुपए के रक्षा अधिग्रहण प्रस्तावों को मंजूरी दी है? वो रक्षा मंत्रालय ने अठहत्तर सौ करोड़ रुपए के प्रोजेक्टों को मंजूरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाँद के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला देश बना भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकन के रूप में चुना है? तो जो चुनाव आयोग के आइकन बने हैं वो बने हैं सचिन तेंदुलकर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीपीसीएल ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? बीपीसीएल ने यानी कि भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने राहुल द्रविड़ को अपना एम्बेसडर बनाया है। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका नाम जो है अस्मिता महिला लीग कर दिया गया है। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? थाईलैंड के नए जो प्रधानमंत्री बने हैं वो है श्रेथा थावसीन थावसीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया कोस्ट गार्ड ने समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? वो है फिलीपींस के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने चंद्रयान थ्री मिशन के साथ भेजे गए रोवर को क्या नाम दिया है? वो दिया है जिज्ञासा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वो है जस्टिस ग्रीन, जो एनजीटी होते हैं उसके जो अध्यक्ष बने हैं वो है जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं नीरज चोपड़ा और सेकंड इसमें रहे हैं आपके बाद अरशद नदीम जो कि आपके पाकिस्तान से है, एटी फोर है। Formula one Dutch grand prix 2023 का अवार्ड जीता है मैक्स वेस्ट्रेपन ने और 85 है। राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस किस दिन मनाए जाने की घोषणा की है? यानी कि जिस दिन हमारा जो चंद्रयान थ्री था ये चंद्रमा के साउथ पोल में उतरा है, उसी दिन को 23 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाने का फैसला किया गया है प्रधानमंत्री मोदी द्वारा। विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में किस देश ने पुरुषों की 400 मीटर रिले टीम इवेंट में नया रिकॉर्ड बनाया है? तो वह भारत ने।
काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला फील्ड डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नियुक्त किया गया है डॉक्टर सोनाली घोष को। भारतीय क्रिकेट टीम के डोमेस्टिक मैचों के टाइटल स्पॉन्सर का अधिकार किसने हासिल किया है? तो ये किया है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने। युद्धपोत महेंद्रगिरी को किस शिप बिल्डर्स लिमिटेड द्वारा तैयार किया गया है? युद्धपोत महेंद्रगिरी को जो है मझगांव जो डॉक शिप शिप बिल्डर ने तैयार किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व संस्कृत दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व संस्कृत दिवस इकतीस अगस्त को हर साल मनाया जाता है। वनडे इतिहास में पारी के लिहाज से सबसे तेज उन्नीस शतक लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं बाबर आजम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की धनराशि बढ़ा दी गई है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ये राशि बढ़ा दी गई है। नाइन्टी थ्री क्वेश्चन है, किस बैंक ने नए प्रकार के बचत खाते इन्फिनिटी सेविंग अकाउंट लॉन्च किया है? तो एक्सिस बैंक ने ये infinity saving bank account launch किया है। मिस वर्ल्ड 2023 इवेंट का आयोजन किस शहर में हुआ? तो ये कश्मीर में हुआ, जम्मू एंड कश्मीर में। 95 है, मिस अर्थ 2023 का खिताब किसने जीता है? तो जीता है प्रियन सेन ने। 96 है, Tata power renewable energy limited किस राज्य में 28.12 मेगावाट के ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट के लिए समझौता किया है? टाटा पावर ने ये महाराष्ट्र के साथ समझौता किया है। क्रिकेट में किस देश ने सर्वाधिक एशिया कप जीता है? तो भारत ने एशिया कप जीता है सर्वाधिक बार। किस राज्य सरकार ने झुग्गी वासियों को भूमि अधिकार प्रमाण पत्र जारी किए हैं? यानी कि झुग्गी वासियों को भूमि के अधिकार प्रमाण पत्र उड़ीसा गवर्नमेंट ने अभी जारी किए हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार में भारत का पहला सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक बनाया जाएगा? तो हैदराबाद में ये सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक बनाया जा रहा है। जो हमारा सौवा क्वेश्चन है वो है, हाल ही में भारत का चौवनवा बाघ अभयारण्य धौलपुर करौली किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये धौलपुर जो अभयारण्य है धौलपुर करौली, ये हमारा चौवनवा बाघ रिजर्व है, इसको राजस्थान में स्थापित किया जा रहा है। तो आज लगभग ये हमने सौ क्वेश्चन इसमें डिस्कस किए जो आपके आने वाले एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप इसमें देख सकते हैं कि हमने इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को ऐड किया है जो आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आप इसे देख सकते हैं। इसकी पीडीएफ हम अपने डिस्क्रिप्शन में भी इसको डाल देंगे, तो आप वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आप इस वीडियो को बार बार देख सकते हैं ताकि आपको सभी करंट अफेयर रिवाइज हो जाएं कि अगस्त में कितने इंपॉर्टेंट करंट अफेयर थे। तो आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट करंट अफेयरों को डिस्कस किया गया है, किया गया। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगती हो तो काफ़ी इसमें मेहनत हम आपको ये करंट अफेयर बनाने के लिए करते हैं। तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और हमारे इस यूट्यूब चैनल को और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। और इसी प्रकार से जो लेटेस्ट अपडेट होती है हम आपको अपने पेज पर शेयर कर देते हैं, चाहे वो जॉब से रिलेटेड हो, चाहे आपके एग्ज़ाम मटेरियल से रिलेटेड हो, वो सारी जानकारी आपको पेज पे मिल जाती है। तो आप हमारे इस पेज को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।